हम लोग संपुष्ट पारिवारिक जीवन के बारे में बात कर रहे हैं। संपुष्ट का मतलब है जो पूरी तरह से स्वस्थ हो, जो पूरी तरह से पुष्ट हो। जब एक बच्चा पैदा होता है तब आजकल अक्सर पहला प्रश्न जो पूछा जाता है, लड़का है या लड़की है। उसके बाद दूसरा प्रश्न यह है कि वजन कितना था। हम लोगों के समय में वजन पाउंड में बताया जाता था और यदि बच्चे का वजन सात पाउंड या उससे ज्यादा हो तो उसको स्वस्थ माना जाता था, और यदि आठ हो या नौ हो तो वो तो और अधिक स्वस्थ और संपुष्ट समझा जाता था। ताज्जुब की बात यह है कि उसकी तुलना में सैकड़ों गुना ज्यादा महत्वपूर्ण बात है कि एक परिवार कैसा है, परिवार संपुष्ट है क्या। लेकिन इस मामले में हम लोग अक्सर मुंह नहीं खोलते हैं। इसका कारण मैं इसके पहले भी बता चुका हूं और आज भी मैं बताना चाहता हूं कि कुछ ऐतिहासिक कारणों से भारतीय समाज में पारिवारिक जीवन को बस पारिवारिक जीवन मतलब सेक्स, और सेक्स मीन्स बातचीत करने में लज्जा आती है। मैंने इसका कारण मैंने बताया था, उसका ऐतिहासिक कारण कि पारिवारिक जीवन का मतलब सेक्स नहीं होता है। पारिवारिक जीवन का मतलब है आपसी संगति, जिसमें यौन संबंध एक उसका एक हिस्सा है, लेकिन पारिवारिक जीवन का मतलब संगति है। इसको हम बार-बार भूल जाते हैं। मसीही वक्ता लोग भी इस बात को भूल जाते हैं। लेकिन मैं फिर से याद दिलाना चाहता हूं कि जब एक बच्चा पैदा होता है तब हम उसके स्वास्थ्य के बारे में पूछते हैं। उसी तरह से हमें नियमित रूप से अपने परिवार के स्वास्थ्य के बारे में सोचना चाहिए। अपने बच्चों की जब शादी करवा देते हैं तो अक्सर हम उनकी नौकरी के बारे में पूछते हैं, उनके मकान आदि के बारे में पूछते हैं, उनके बारे में पचास बातें पूछते हैं, लेकिन हम अक्सर ये नहीं पूछते कि बेटा बेटी तुम्हारा पारिवारिक जीवन कैसा है। पति पत्नी मिलकर एक दूसरे के साथ बैठ के दुआ प्रार्थना करते हो क्या? एक दूसरे के साथ बैठकर परमेश्वर के वचन का अध्ययन मनन करते हो क्या? ये सब है संपुष्ट पारिवारिक जीवन के लक्षण, लेकिन हम अक्सर इन बातों को भूल जाते हैं। और चूँकि हम इन बातों को भूल जाते हैं, इस कारण प्रभु ने जिन जिन को पारिवारिक जीवन दिया है, वे परिवार से संबंधित अपनी जो अन्य जिम्मेदारियाँ हैं उनको भी भूल जाते हैं, जिसमें से या जिनमें से एक जिम्मेदारी पिछले दो हफ्तों से हम अध्ययन कर रहे हैं और हम अभी कहीं नहीं पहुँचे हैं। विषय है लापरवाह पिता बर्बाद बच्चे। आप कहेंगे कि मैं लापरवाह नहीं हूं, बिल्कुल सही है, आप बिल्कुल लापरवाह नहीं हैं, लेकिन मेरा एक प्रश्न है। यदि आप कहते हैं कि मैं लापरवाह पिता नहीं हूं, तो मेरा आपसे प्रश्न यह है कि आपकी गली में कुत्ता, जब बच्चे उसकी कुतिया के बच्चे होते हैं, तब वो कुत्ता सारे जीवन भर अपने पिल्लों को जो शिक्षा देता है, उससे रत्ती भर ज्यादा शिक्षा आपने दी है क्या? आप कहेंगे हाँ हाँ मैं टोका टाकी करता हूं। टोका टाकी शिक्षा नहीं है। टोका टाकी तो कोई भी कर सकता है, अध्यापक भी करते हैं, सड़क पे पुलिस वाले भी करते हैं, और आ, सड़क पे निकल जाओ तो गुंडे लुच्चे भी जो है टोका टाकी करते हैं। टोका टाकी जो है उसका मतलब ये नहीं है कि आप अपने बच्चों को सही रीति से पाल रहे हैं। मैंने तो विद्यार्थी जीवन में एमएससी करते समय तक टोका टाकी जो है वो देख जो है देखा था। मेरे एक सीनियर हमेशा मुझे टोका करता था कि जॉनसन तू ज्यादा ही प्रश्न पूछता है, और उसने मुझे मरने मारने की धमकी दी थी कि मैं मुँह खोलूँगा तो। तो बच्चों से इस तरह से टोका टाकी करना ये पालन पोषण नहीं है। ये एक बड़ी गलत फहमी है कि बच्चे को टोको, बच्चे को डांटो तो वो पालन है। मैं ये नहीं कह रहा कि बच्चे को टोकना नहीं चाहिए, मैं ये नहीं कह रहा कि बच्चे को डांटना नहीं चाहिए, मैं ये भी नहीं कह रहा कि बच्चे को सजा नहीं देनी चाहिए, लेकिन मेरे कहने का मतलब यह है कि टोका टाकी और सजा देना वो अपने आप में पालन पोषण नहीं है। और यदि बच्चे के बारे में आपका नजरिया सिर्फ यह है कि मैं उसको टोकता हूँ, टाकता हूँ और उसको सजा भी देता हूँ, इसलिए मैं उसको पाल रहा हूँ, तो ये आपकी गलतफहमी है। मैं इस तरह से के सैकड़ों पिताओं को जानता हूं, बच्चे ने रत्ती भर की गलती की, मन भर की पिटाई।
उनको ऐसा लगता है जैसे कि कोई बहुत बड़ा काम कर रहे हो, बल्कि वे अपने बच्चे को बर्बाद कर रहे हैं। क्योंकि बच्चे ने यदि गलती की है तो बाप की ज़िम्मेदारी है कि पहले तो ये जाँच के देखो कि क्यों गलती की, अनजाने में गलती की या दोस्तों के बहकाने में गलती की या जानबूझकर वो गलत करना चाहता था इसलिए गलती की। कारण बहुत सारे हो सकते हैं, लेकिन आज भारतीय मसीही समाज में इस तरह के पिताओं का भर, पिताओं से भारतीय समाज इस तरह के पिताओं से भरा हुआ है या पिताओं की भरमार है जो बच्चे को टोकते हैं, डांटते हैं, मारते हैं, पीटते हैं, लेकिन कभी उन्होंने बच्चे के साथ डिसेंटली, सज्जनता के साथ बैठकर, बेटा मसीही जीवन का मतलब फलाना है, हम फलानी सीमाओं के अंदर रहते हैं, हमको फलाना काम नहीं करना चाहिए, फलाना जरूर करना चाहिए, इस तरह से ट्रेनिंग आपने दी है क्या? और यदि नहीं दी है तो आप किस तरह के पिता हैं? आप में और आपकी गली के जानवरों में क्या फर्क है? वो भी अपने बच्चों को जो है धमकी देते हैं। आपने देखा हो या नहीं देखा हो? आपका मापदंड आप क्या है जिसके आधार पर आप अपने बच्चे को तौल कर देखते हैं कि मैंने ट्रेनिंग बच्चे को सही दी है या नहीं है? मैं अपने जीवन से दो उदाहरण, दो या तीन उदाहरण देना चाहता हूँ। इसलिए नहीं कि मैं कोई परफेक्ट पिता हूँ, परफेक्ट हम में से कोई नहीं है। ये उदाहरण इसलिए दे रहा हूँ जिससे कि आ, स्पष्ट समझ में आए कि मैं क्या कह रहा हूँ। ये घटना आज से लगभग 25 साल पहले की है। आज से 25 साल पहले मैं अपने बेटे को लेकर शहर गया था। बेटे की उम्र होगी यही कोई चौदह या पंद्रह साल। आज से 25 साल पहले मेरे बच्चे तो चॉकलेट वगैरह बहुत पसंद करते थे, बहुत पसंद करते थे। और उस समय मेरी ऐसी हैसियत नहीं थी कि मैं चॉकलेट खरीद के उनको दे सकूँ।
मैं 25 साल पहले की बात बता रहा हूँ। तो हम दोनों, मैं जहाँ रहता हूँ ये शहर से 14-15 किलोमीटर दूर है, शहर की बाउंड्री है। तो हम लोग कुछ खरीदारी करने के लिए गए और जनरली हम लोग जाते थे, मोटर बाइक से जाते थे, सुबह से शाम तक या दोपहर के बाद तक खरीदारी करके सब पीछे बांध बांध के और वो मेरे पीछे बैठ के गोदी में रख के हम लोग लाते थे। दोपहर को दो बजे के करीब शहर में एक उत्तर भारतीय होटल है जहां हम दोनों गए। हमने आ, पूड़ी सब्जी खाई। पूड़ी सब्जी वगैरह खाने के बाद जब पैसा दे दिया तो उस आदमी ने पूछा, सर कोई चॉकलेट वगैरह? उस समय मेरे लिए चॉकलेट खरीद के बच्चों को देना बहुत मुश्किल काम था, फिर भी मैंने एक दो चॉकलेट खरीद के बेटे को दिए। इसके बाद हम लोग बाहर निकल रहे थे कि अचानक बेटा गायब हो गया। मैंने सोचा कि कहाँ गया है। थोड़ी देर के बाद दौड़ा दौड़ा आया, थोड़ी देर से मतलब दस सेकंड के बाद दौड़ा दौड़ा आया, बोला डैड एक रुपए का सिक्का है क्या? आज से पच्चीस साल पहले एक रुपए का सिक्का जो है वो बहुत बड़ी चीज हुआ करती थी। तब तो पांच पैसे, दस पैसे, दो पैसे, पांच पैसे, दस पैसे आदि का सिक्का जो है हम केरल में यूज करते थे। तो बेटे ने मांगा है इसलिए मैंने उसको एक रुपए का सिक्का दिया। उस सिक्के को लेकर वो दौड़कर वहां से लगभग दस फुट दूर एक बच्चे के पास गया जो उसी के उम्र का बच्चा था, चौदह पंद्रह साल का बच्चा होगा, सड़क पर बैठकर भीख मांग रहा था। ये एक का सिक्का उसने उसको दिया, मुझे अच्छा लगा। लेकिन उसके बाद उसने एक काम किया जो देख के मैं दंग रह गया। उसको चॉकलेट बहुत वो पसंद करता था, लेकिन वो दो चॉकलेट जो मैंने उसको खरीद के दिए थे, और वो जानता था कि डैड की जेब में ज्यादा पैसे नहीं हैं, वो दोनों चॉकलेट उसने उस बच्चे को दे दिए। उस दिन मैंने अपने बच्चे को जो तालीम दी थी उसका मूल्यांकन किया। उसके जीवन के सारे पहलुओं का मूल्यांकन नहीं, लेकिन एक पहलू का मूल्यांकन किया। मैंने दोनों बच्चों को हमेशा ये शिक्षा दी थी कि जिन पर दया दिखानी है उन पर दया दिखाओ, तुम कभी जो है भिखारी नहीं हो जाओगे। दूसरों पर दया दिखाने के कारण तुम भिखारी या भिखमंगे नहीं हो जाओगे, प्रभु तुम्हारा दिल देखते हैं। तो चौदह या पंद्रह साल का बच्चा जिसके घर में चॉकलेट आसानी से उपलब्ध नहीं था उस समय, उसने जब ना केवल पैसा बल्कि वो उसको खरीद के जो दिया था वो भी जब वहाँ बैठे बच्चे को दे दिया, तब मुझे लगा कि दया का पाठ मैंने बच्चे को सही सिखा दिया है। और सच कह रहा हूँ कि आज भी मुझे इस बात की खुशी है। लेकिन उसके साथ साथ जब वो बड़ा हो गया तब मुझे एक बात और सिखानी पड़ी कि बेटा दया दिखाओगे तो कई बार लोग तुमको लूट ले जाएँगे। और सच में ऐसा हुआ। जब वो डॉक्टर बन गया और जब वो संकेश्वर नाम की जगह पर मेडिकल वो हॉस्पिटल के इंचार्ज के रूप में काम करता था, तब एक अंधा आदमी आया। जब ट्रीटमेंट वगैरह सब कुछ हो गया तो उसने कहा मेरे पास फूटी कौड़ी नहीं है। बेटे ने मिशन हॉस्पिटल में कोई पैसा ज्यादा नहीं देते थे, हम घर से पैसा भेजते थे उसके खर्चे पानी के लिए। ऐसे कम तनख्वाह वाले उसने क्या किया, उस मरीज का बिल भर दिया। अचानक उस मरीज को एक फोन कॉल आया, अंधा था, उसने शर्ट की जेब से जैसे ही मोबाइल बाहर निकाला तो शर्ट में से नोटों का पूरा बंडल बाहर गिर गया। बेटे ने उसी दिन मुझे बुला के कहा कि डैड, आपने दया का पाठ मुझे पढ़ाया था, आज मैंने एक आदमी को दया दिखाई, लेकिन वो तो नंबर वन चोर था, उसकी जेब में पैसे ही पैसे थे, नोट ही नोट थे, लेकिन उसने मुझसे कहा कि उसके पास फूटी कौड़ी नहीं है और मैंने उसका पैसा दिया। तब मैंने बेटे को अगला पाठ फिर से याद दिलाया कि दया से तुम कंगाल नहीं हो जाओगे, लेकिन एक बात याद रखना कि हमारी दया का उपयोग जो लोग करेंगे उसमें 10 से 20% लोग चोर होंगे, लुटेरे होंगे, लेकिन इन 10 या 20% लोगों के कारण बाकी 80% लोगों के प्रति दया दिखाना मत भूलना। ये एक पाठ है जो मैंने अपने बेटे को सिखाया था। एक मसीही विश्वासी को या विश्वासी के पास इस तरह के सैकड़ों पाठ होने चाहिए अपने बेटे और बेटी को सिखाने के लिए। लापरवाह बाप ये नहीं कर सकता है।
पिछले हफ्ते मैंने एक बात आपको बताई थी। नीति वचन चौथे अध्याय के पहले पद को जब हमने पढ़ा था, हे मेरे पुत्रों पिता की शिक्षा सुनो, उस संबंधित एक बात पिछले हफ्ते मैंने आपको बताई थी। और वो बात ये थी कि आप अपने बच्चे को क्या क्या सिखाना चाहते हैं, इसको पहले तो सोच लें और उसके बाद नोट कर लें। आप कहेंगे जॉनसन ब्रदर कैसी बात करते हैं, ये तो सारी बातें अपने आप आ जाती। बिल्कुल सही है, बिल्कुल सही है, अपने आप आ जाती हैं। और जिन जो पिता लोग इस तरह की लापरवाही करते हैं कि अपने आप आ जाती हैं, उनके बर्बाद बच्चे जब मेरे पास काउंसलिंग के लिए आते हैं तो सब तब मैं सर पीट लेता हूं कि इस बच्चे का बाप या इसकी मैयो अशिक्षित लोग नहीं हैं, पढ़े लिखे लोग हैं, नौकरी पेशा लोग हैं, लेकिन अपने बेटे या अपनी बेटी को कभी प्रभु के वचन की एबीसीडी नहीं सुन नहीं उन्होंने सिखाने की कोशिश की। क्यों? कर लेंगे, कर लेंगे, हम कर लेंगे, ये सोच के जिंदगी भर वो लोग हाथ पे हाथ बैठ के, हाथ पे हाथ रख के बैठे रहे। और बच्चा बीच बीच में यदि कोई गलती करे या यदि उनको लगे कि गलती कर रहा है, वो ये कोई जरूरी नहीं है वो कि वो गलती हो, उनको लगे कि ये गलती कर रहा है तो मार पीट, गाली गलौच, झापड़। जो लोग बस हाँ हाँ कर लेंगे, उसके लिए कोई नोट्स वगैरह लेने की जरूरत नहीं इत्यादि बोलते हैं, ये उनके घरों की स्थिति है। और मैं आपको यकीन दिलाना चाहता हूं, मैं जब बीएससी सेकेंड ईयर में पढ़ता था तब से विद्यार्थियों के जो कैंप्स और कॉन्फ्रेंसेस है उसमें संदेश देने लगा था। विद्यार्थियों के जीवन में काम करना तो मैंने तब शुरू किया था जब मैं पंद्रह या सोलह का था। कॉन्फ्रेंसेस में तब जो है संदेश देना शुरू किया जब बीएससी सेकेंड ईयर में था। और उन्नीस सौ चौरासी में जब मैं प्रभु की सेवा में आ गया, उसके बाद तो एक साल आठ आठ दस दस बारह बारह तक कैंप्स में मैं प्रभु की सेवा करता हूं या करता था। यहाँ जब से मैं केरल में आया हूं, यहाँ तो चारों तरफ कैंप्स, कॉन्फ्रेंसेस, वो आ, ए, एक दिन का प्रोग्राम, इसकी भरमार है। इतना ही नहीं, पिछले कुछ सालों में इलेक्ट्रॉनिक मीडिया जो आ गया है उसके कारण बच्चों को पूरी आजादी हो गई है कि वे बिना माँ-बाप की जानकारी के मुझसे संपर्क कर सकते हैं। इस कारण मैं इस तरह के सैकड़ों बच्चों को जानता हूं, सही कहा जाए तो हजारों बच्चों को जानता हूं, जो अच्छे मसीही परिवार में पैदा हुए हैं, खानदानी बच्चे हैं, लेकिन जिनके माँ बाप ने कभी भी उनको बैठा कर दो शब्द नहीं बोला कि बेटा अब तुम टेंथ में जा रहे हो, टेंथ एक ऐसा समय है जब बहुत सारे बच्चे बिगड़ जाते हैं, इत्यादि इत्यादि। मेरे कहने का मतलब यह नहीं है कि आप बच्चे को टेंथ से शिक्षा देना शुरू करें। ये बात पिछले हफ्ते मैंने स्पष्ट कर दी थी कि बच्चे को प्रभु के वचन की तालीम तब से देनी चाहिए जब से वो मां के पेट में है। जब आप अपनी पत्नी के पास बैठकर अपने अन जन्मे हुए शिशु के लिए गाना गाते हैं, उसके प्रति अपना प्रेम प्रकट करते हैं, जिसका मतलब है कि ट्रेनिंग तो उससे भी पहले शुरू हो जानी चाहिए, उसकी तैयारी तो उसके पहले ही शुरू हो जानी चाहिए। हम सब की आदत है आज करेंगे, कल करेंगे, परसों करेंगे। और आ, हिंदी में जो कहावत है, काल करे सो आज कर, आज करे सो अब, पल भर में प्रलय हो तो फिर करेगा कब। उसको हम लोग बोलते हैं आज करे तो काल कर, काल करे तो परसों। इतनी जल्दी क्या पड़ी है, अभी पड़े हैं बरसों। हम में से ज्यादातर माँ बाप का हिसाब यही है कि हे मेरे पुत्रों, पिता की शिक्षा सुनो। तो ज्यादातर पिताओं का समय जो है टेलीविजन देखने में, क्रिकेट देखने में, फुटबॉल देखने में, जिम्नास्टिक देखने में, पॉलिटिक्स के बारे में बोलने में खर्च हो जाता है। बेटे को शिक्षा सुनाने के बारे में बस मन ही मन सोचते हैं कि आज करें तो कल करेंगे, कल करें तो परसों करेंगे, इतनी बड़ी जल्दी क्या है, अभी तो पड़े हैं बरसों। एक दिन अचानक पता चलता है कि बेटा 25 साल का हो गया है, उसने एमबीबीएस कर लिया है और वहीं मेडिकल कॉलेज में ही उसके साथ एक गैर मसीही लड़की पढ़ती थी, उसके साथ रजिस्टर्ड शादी कर ली है। और उसके बाद बेटा जो है, जब बेटे के मित्र आकर घर पे बताते हैं कि उसने तो शादी कर ली है, और जब आप बेटे से पूछते हैं तो वो कहता हाँ हाँ मैंने शादी कर ली है, कौन बड़ी बात है, मैं अब अपने पैरों पे खड़ा हो गया, आपके खर्चे पे तो नहीं जी रहा। तो वो जो फिलोसफी है ना, आज करे तो काल कर, काल करे तो परसों, इतनी जल्दी क्या पड़ी है, अभी पड़े हैं बरसों। जब बरसों निकल जाएँगे तब आप सिर्फ हाथ मलते रह जाएँगे। आपका बच्चा, आपकी बच्ची हमेशा हमेशा के लिए आपके हाथ से निकल जाएँगे। इसलिए आज जितने पिता लोग, माएँ ये ना सोचें कि हमारी कोई जिम्मेदारी है। अभी क्या है कि पिताओं का पोर्शन खत्म नहीं हुआ है। जितने पिता लोग हैं वे अपने स्वयं के जीवन को जरा जांच कर देखें, यदि मेरे पुत्र को या पुत्री को शिक्षा देनी है तो कौन-कौन सी बातें हैं जिनकी शिक्षा देनी है। हम में से बहुत कम पिता लोग हैं जो इस बात को क्रमबद्ध तरीके से सोचते हैं कि बच्चे को क्या-क्या शिक्षा देनी है। एक्चुअली बच्चों को प्रभु के वचन का जो आदि से लेकर अंत तक का इतिहास है, पृथ्वी की सृष्टि से लेकर नया आकाश और नई पृथ्वी की सृष्टि, ये सब बताना है। इसके बारे में एक अच्छी बात मैं आपको बताना चाहता हूं। मेरा मोबाइल नंबर मैं अभी बताता हूं, पेंसिल वगैरह लेके रख लें। आजकल स्मार्टफोन पर बड़े आसानी से किताबें पढ़ी जा सकती हैं। आनंद भवन प्रकाशन के नाम से चार प्रकार की किताबें हम रिलीज कर रहे हैं। हमसे क्या तात्पर्य है? मैं अकेला ये काम नहीं कर पाता, अकेला चना भाड़ नहीं फोड़ सकता। मेरे साथ और भी कई लोग हैं जो इस काम में लगे हुए हैं। हम सब मिलकर सरल और ललित हिंदी में आपको पुस्तकें उपलब्ध करवा रहे हैं। फूटी कौड़ी देने की जरूरत नहीं है। इन किताबों की विशेषता यह है कि आप इसको अपने स्मार्टफोन पे डाउनलोड करके बड़े आराम से पढ़ सकते हैं। डाउनलोड करने में आधा मिनट नहीं लगेगा और पूरी पुस्तक को पढ़ने में छह या सात मिनट से ज्यादा नहीं लगेगा। हम आपके लिए जो चार सीरीज तैयार कर रहे हैं, इसमें से पहला है बाइबल परिचय। आप में से कई लोगों को बाइबल परिचय की शुरू की दो पुस्तकें मिल चुकी हैं। आप में से कई लोगों ने मुझसे संपर्क भी किया है। बाइबल परिचय तीन कल सुबह प्रभु ने मदद की तो कल सुबह हम रिलीज करेंगे। तो पहली सीरीज है बाइबल परिचय, जिसमें उत्पत्ति से लेकर प्रकाशित वाक्य तक हर पुस्तक का परिचय हम आपको देंगे। यह पुस्तक क्या है, किसने इसकी रचना की, क्यों रचना की, विषय वस्तु क्या है। दूसरी सीरीज बाइबल इतिहास माला, जिसमें हम विश्व की सृष्टि से लेकर नया आकाश और नई पृथ्वी तक को कहानी के रूप में, ऐतिहासिक कहानी के रूप में पेश करेंगे, जिससे कि आप लोग उसको पढ़कर समझ सकें और अपने बच्चों को भी जो है पढ़वा सकें या सुना सकें। पहली पुस्तक प्रभु ने मदद की तो या तो कल सुबह या परसों सुबह रिलीज हो जाएगी। तीसरी पुस्तक माला है बाइबल उपदेश माला। बाइबल के जो भी खास खास मुख्य उपदेश हैं, इन सब को हम पुस्तकों के रूप में, इलेक्ट्रॉनिक पुस्तकों में आपको देंगे। और चौथी पुस्तक माला है व्यावहारिक जीवन। तो इस तरह से चार सीरीज हम आपको हिंदी में देने जा रहे हैं। आपने जिन ग्रुप्स में आज के इस कार्यक्रम का नोटिस पढ़ा था, उन ग्रुप्स में तो हम पोस्ट करते ही हैं, लेकिन यदि आपको लगता है कि कोई भी मूल्यवान पुस्तक आपसे छूट ना जाए तो मुझे लिखिए। मेरा नंबर है triple nine five one nine eight six nine zero. मैं फिर से बताना चाहता हूं, नंबर रिपीट करना चाहता हूं, triple nine five one nine eight six nine zero. हम आपके जी आत्मिक जीवन की या संपुष्ट आत्मिक जीवन के लिए पर्याप्त सामग्री उपलब्ध करवा रहे हैं। इसके बावजूद यदि आप लापरवाही करते हैं तो फिर भैया आप जो बोएंगे आपको आप काटेंगे। हम तो आपके लिए सामग्री तैयार करके दे रहे हैं। आज इस ग्रुप में कई लोग हैं जो इस सामग्री की तैयारी में मेरे साथ जुड़े हुए हैं। उनमें से कुछ के नाम इन पुस्तकों में है, कुछ और नाम भी बहुत जल्दी ही आप देख लेंगे। ये सब मिलके इस तरह की संपुष्ट आत्मिक सामग्री क्यों तैयार कर रहे हैं, हमको क्या मिलता है? मुझे तो सुबह से शाम तक जिस तरह से गधे या खच्चर से काम करवाया जाता है, इस तरह से बैठ के काम करना पड़ता है। ये उसके लिए कोई फूटी कौड़ी नहीं देता, लेकिन प्रभु मुझे मन में ये संतोष देते हैं कि मैं सैकड़ों या हजारों लोगों के जीवन के लिए संपुष्ट सामग्री तैयार कर पा रहा हूं। इस टीम में बाकी जो लोग हैं, वे लोग भी इसी समर्पण के साथ काम कर रहे हैं। उनमें से कुछ प्रभु की सेवा में है, कुछ लोग नौकरी कर रहे हैं, लेकिन उन सब के मन में एक संतोष है, मेरे भाई या बहन के आत्मिक जीवन की संपुष्टि के लिए मैं सामग्री तैयार करके उपलब्ध करवा रहा हूँ या करवा रही हूँ। भाई भी इन्वॉल्व हैं इसमें, बहनें भी इन्वॉल्व हैं। तो इस कारण ये ना कहें कि मैं अपने बच्चे को क्या सिखाऊं क्योंकि इसके लिए सामग्री उपलब्ध नहीं है। अब यह बहाना भी नहीं चलेगा। कल तक यह बहाना चल सकता था, अब यह बहाना नहीं चलेगा क्योंकि हम हर हफ्ते नई सामग्री उपलब्ध करवा रहे हैं। आज से लगभग 40 साल पहले जब मेरा बेटा पैदा हुआ था, उस समय सामग्री उपलब्ध नहीं थी, बहुत संघर्ष करना पड़ा। तब मेरे मन में ये बात आई कि इस तरह से सामग्री होनी चाहिए, जिसके लिए सालों तैयारी करने के बाद अब सामग्री जो है हम आपको मुफ्त में हर हफ्ते नई सामग्री उपलब्ध करवा रहे हैं। मुझसे संपर्क कीजिए यदि आप नहीं देख पा रहे हैं कि ये कहाँ पोस्ट हो रहा है, मुझसे संपर्क कीजिए, मैं आपको दूँगा। लेकिन आज यहाँ जितने पिता बैठकर प्रभु का वचन सुन रहे हैं, उन सबको मैं बताना चाहता हूँ, हे मेरे पुत्रों, पिता की शिक्षा सुनो। तो आपकी जिम्मेदारी है कि बेटे या बेटी को क्या शिक्षा देनी है, इसको जरा नोट कर लें। बिना व्यवस्थित तरीके से तैयारी किए बिना हम में से कोई व्यक्ति सही रीति से कार्य नहीं कर सकता है। हम सब की ये गलतफहमी है कि हो जाएगा, हो जाएगा, कर लेंगे, कर लेंगे, कर लेंगे। ऐसा नहीं होता है। इसके पहले भी मैंने आपको ये घटना सुनाई थी, जब मैं ग्वालियर में, जहां भाई रणजीत प्रभु की सेवा करते हैं, वहां की एक घटना सुनाई थी। जब मैं हायर सेकेंडरी में था, अभिनय के लिए बहुत मशहूर था और हर साल हमारे स्कूल में प्रतियोगिता होती थी। हर क्लास एक एक नाटक कंपटीशन में उतारता था। हमारे क्लास का जो नाटक था वो मेरे निर्देशन में स्टेज पर प्रदर्शित किया गया। मेरे क्लास के उम्र में मुझसे बड़े एक बड़े भैया थे, चार छह साल फेल हो चुके थे, इसलिए हम सबसे ज्यादा अनुभवी थे। उन्होंने आके रेकमेंड किया, जॉनसन एक काम करो, क्लास में एक लौंडिया है, उसके बाप से हमारे परिवार का लेन देन धंधा वगैरह है, तुम उसको भी नाटक में ले लो। मन महसूस के मैंने उस लड़की को ले लिया।
नाटक के लिए जब हम प्रैक्टिस करते थे तो हर हर व्यक्ति को अपना रोल लिखित में दे दिया जाता था। तो उस लड़की को भी हमने लिखित में रोल दे दिया। स्टेज पे जब हम प्रैक्टिस करते थे तो मुझे शर्म आ रही है, मैं यहाँ नहीं बोल पा रही हूँ, वहाँ बोल लूँगी, वहाँ बोल लूँगी। मैंने कई बार सर पीट लिया अपने सीनियर से, उम्र में सीनियर से कहा कि ये लड़की जो है मुसीबत में डाल देगी, क्योंकि हमारे क्लास की टीम हमेशा फर्स्ट आती थी। तो बोले कि नहीं नहीं जॉनसन वो बोल रही है ना कि वहाँ बोल लेगी, वहाँ बोल लेगी। फाइनली क्या हुआ, प्रतियोगिता का दिन आ गया। सब लोग डरे हुए बैठे थे कि इलेवन थे, इलेवन थे, इलेवन थे वाले यदि नाटक उतार रहे हैं, मंचन कर रहे हैं, फर्स्ट प्राइज उन्हीं को मिलेगा। नाटक चालू हुआ, सब कुछ अच्छा हुआ। लड़की ने जब उसका रोल आया तो स्टेज पे जो है प्रवेश किया और लकड़ी की मूर्ति के समान वहाँ खड़ी रही। निर्देशक मैं था, मैंने उसको इशारा किया कि बोल बोल बोल। तब तक मेरे सीनियर भी फ्रस्ट्रेट हो गए थे, कुंठा के मारे वो भी मेरे पीछे आके खड़े हो गए। उन्होंने भी लड़की को इशारा किया कि बोलो बोलो बोलो। क्या बोलूं क्या बोलूं, मुझे याद नहीं है। ऐसा फूट फूट के स्टेज पे रोई कि नाटक जिन्होंने वहाँ मंचन किया था सबको उसने शर्मिंदा कर दिया। और हम सब लोग वहाँ से स्टेज से ऐसा भागे, ऐसा भागे जैसे किसी ने हमको नंगा कर दिया हो। क्यों? इसलिए कि उस स्कूल की सर्वोत्तम टीम हमारी टीम हुआ करती थी, लेकिन एक लड़की ने तैयारी ना करने के कारण हम सबको शर्मिंदा कर दिया। मेरे प्रिय, यहाँ जितने पिता बैठे हुए हैं और जितने लोग पिता बनेंगे और जितने लोग भविष्य में शादी करेंगे, उन सबसे मैं पूछना चाहता हूँ, तैयारी है क्या? तैयारी है क्या? नहीं तो कल को जब पुलिस स्टेशन से कॉल आएगा, जॉनसन बोल रहे हैं क्या? हाँ मैं जॉनसन फिलिप बोल रहा हूँ। वो ऐसा है कि आज सड़क पर मारपीट करते हुए आपके बेटे को हमने अरेस्ट कर लिया है, आप तुरंत थाने में आ जाइए। मैंने अपना खुद का नाम इसलिए लिया कि मैं आप में से किसी का नाम लूँ तो आप खार खा जाएँगे मुझसे।
कितने सारे मसीही पिता हैं जिनको मैं जानता हूँ, जिनको इस तरह से पुलिस स्टेशन से कॉल मिला, आपका बेटा, लोग नशा कर रहे थे, उनके बीच में पकड़ा गया, नशे में लोग नाच रहे थे, हमने उन सबको अरेस्ट किया, उसमें आपकी बिटिया भी है। यह सब हो रहा है, हम सब के चारों तरफ हो रहा है। मैं जानता हूँ, जहाँ बैठकर मैं आज ये संदेश दे रहा हूँ, यहाँ से चार किलोमीटर दूर एक इलाका है जहाँ खूब सारे फ्लैट ही फ्लैट हैं, फ्लैटों का जंगल है, जहाँ कोई चला जाए तो किसी को पता नहीं चलता कि कौन आया कौन गया। वहाँ पर कितनी सारी मसीही लड़कियाँ भ्रष्ट की जा चुकी हैं, उनका कौमार्य लूट लिया जा चुका है। क्यों? इसलिए कि उनकी माँ ने कभी यह नहीं बताया कि बेटा, यदि कोई गैर लड़का तुम पर या तुम तुम में दिलचस्पी लेता है तो याद रखना उसकी रुचि सिर्फ तुम्हारे शरीर के एक अवयव की ओर है, और जब उसको मिल जाएगा ना तो वो धूल झाड़ के ऐसा भागेगा, वहाँ से ऐसा भागेगा कि फिर कभी जो है तुम उसको देख भी नहीं पाओगी। ये हो रहा है जहाँ बैठ के मैं बोल रहा हूँ, यहाँ से चार किलोमीटर दूर हर दिन हो रहा है। आप कहेंगे कि आप रोकते क्यों नहीं हैं? दूसरे लोगों के घरों के अंदर वे अपने बच्चों को लापरवाही से पाल रहे हैं, मैं उनके घर जाके उनको बताऊँगा क्या कि तुम अपने बच्चे या बच्ची को लापरवाही से पाल रहे हो? हम में से ये किसी का हक नहीं है किसी के परिवार के अंदर जाके दखल देने का, लेकिन मेरा हक है कि मैं आप लोगों से जो बोल रहा हूँ, आप लोगों को ये बताऊँ कि ये हो रहा है। मसीही लड़के और लड़कियों को हर तरह से उनका नैतिक जीवन, उनका आत्मिक जीवन, सामाजिक जीवन लूटा जा रहा है, इसलिए कि उनके माँ-बाप ने उनको कभी क्रमबद्ध तरीके से शिक्षा नहीं दी। मेरे पुत्र मेरी शिक्षा सुनो, ये वही पिता कह सकता है जिसको मालूम हो कि क्या शिक्षा देनी है। आप पूछेंगे कि ओके शास्त्री अंकल, आपने अपने बच्चों को क्या शिक्षा सुनाई थी? मैं अक्सर अपने जीवन से यह अनुभव इसलिए बताया करता हूँ कि थोड़ा सा प्रैक्टिकल आ, दिख जाए कि जीवन कैसे होना चाहिए। इसलिए नहीं कि मैं परफेक्ट हूँ, मैं बिल्कुल परफेक्ट नहीं हूँ और परफेक्ट होने का दावा नहीं करता।
लेकिन कोशिश की है। मैं अपने बच्चों को अलग-अलग तरह से शिक्षा देता था। एक, पिछले हफ्ते मैंने आपको याद दिलाया, परमेश्वर के वचन से पद याद करने को मैं बहुत प्रोत्साहित करता था, बहुत ज्यादा। मेरे बेट, मेरा बेटा, मेरी बेटी दोनों ने नाइन्थ पास करने के पहले एक एक हजार पद याद कर लिए थे। दूसरा काम मैंने जो किया, उनको पढ़ने के लिए अच्छी स्वस्थ पुस्तकें प्रदान की। आप कहेंगे कि पुस्तकें उपलब्ध नहीं हैं, ये बिल्कुल गलत बात है। जहां चाह वहां राह, ऐसा भारत में कोई समाज नहीं है जहां स्वस्थ पुस्तकें उपलब्ध ना हो। हो सकता है आपके गांव में ना हो, लेकिन गांव से जब आप शहर जाते हैं तब थोड़ा सा समय देकर किसी पुस्तकालय में जाकर वहां जो पुस्तकें हैं उनको देखिए, जांचिए, परखिए, आपको मिल जाएंगे। मैंने अपने बच्चों को बाइबल के पद याद दिलवाए, स्वस्थ पुस्तकें दी। बहुत खर्चीला काम है, लेकिन पुस्तकें दी। और जब मैं यात्रा पर जाता था, तो मैं अक्सर यात्रा किया करता था। इवन एक हफ्ते की यात्रा जब मैं जाता था तो वहां पहुंच के पहला काम यह करता था कि बेटे के लिए एक लिफाफा, बेटी के लिए एक लिफाफा पहले से तैयार करके रखता था। उसमें कहानियां होती थी, हस्तलिखित कहानियां होती थी, चित्र होते थे, अखबारों से काटे गए, आ, उनके स्तर के की बातें होती थी। ये मैं जीवन भर मैंने जारी रखा, जब तक बच्चों की शादी नहीं हुई तब तक जारी रखा। मेरा बेटा जब मेडिकल कॉलेज में पढ़ता था उस समय हर हफ्ते मैं उसको एक पैकेट भेजता था और उसके सारे दोस्त मचलते थे, पैकेट खोल ले, पैकेट खोल दे, पैकेट खोल दे, देखना चाहते हैं कि उसके अंदर क्या है। उनमें से कई लोगों ने मुझे बताया कि जब उसके लिए पैकेट पहुंचता था और वो पैकेट लेकर अपने कमरे की ओर चलता था तो उसकी चाल ऐसी थी जैसे कि प्राइम मिनिस्टर ने उसको बुलाकर 26 जनवरी को कोई स्पेशल अवार्ड दिया हो, स्पेशल अवार्ड दिया हो। मेडिकल कॉलेज में पढ़ने वाला लड़का, जी हाँ। हमारे बच्चे कभी भी हमसे बड़े नहीं होते, वे हमारे लिए बच्चे ही रहेंगे। लेकिन हमको ये बात समझकर उनके जीवन में कार्य करना होगा। आप कहेंगे जॉनसन ब्रदर मैं बहुत व्यस्त व्यक्ति हूं और इस तरह से हर हफ्ते यात्रा पे जाता हूं तो मैं पत्र नहीं लिख सकता। बिल्कुल सही बात है। हम में से हर व्यक्ति जिस कार्य को नहीं करना चाहता उसके लिए हमारे पास समय नहीं होता है।
मैं याद दिलाना चाहता हूँ, जिन लोगों ने मेरी दिनचर्या देखी है वे इस बात को जानते हैं कि एक समय मैं 16 घंटे प्रतिदिन काम करता था, जबकि मैं बहुत बीमार व्यक्ति हूँ। 15 साल की उम्र में हाई ब्लड प्रेशर हो गया। उस समय हाई ब्लड प्रेशर की दवाएँ नहीं होती थी। जब मैं 18 का हुआ तब पहली बार ब्लड प्रेशर की दवा बाजार में आई और डॉक्टर्स ने कह दिया था कि 35 साल, ज्यादा से ज्यादा 35 साल तुम्हारी जिंदगी है। इतना कमजोर होते हुए भी मैं एक दिन में 16 घंटे काम करता था। आप व्यस्त हैं या मैं व्यस्त था? इन 16 घंटे काम करने के बावजूद बच्चों के लिए मेरे पास पर्याप्त समय था। आजकल आ, उम्र काफी हो गई है। पिछले 8 सालों में 8 सर्जरी हुई है मेरी, इसलिए 16 घंटे तो काम नहीं कर पाता। लेकिन जो लोग मेरी दिनचर्या जानते हैं वे लोग जानते हैं कि मैं प्रतिदिन 14 से 15 घंटे काम करता हूं। आज भी प्रभु ने मदद की तो एक 3 महीने में मैं 69 क्रॉस कर जाऊंगा। आज भी मैं 14 से 15 घंटा प्रतिदिन काम करता हूं, लेकिन मेरे बच्चों के लिए मेरे पास समय की कोई कमी नहीं है। मेरे किसी भी बच्चे से पूछ लीजिए, मैंने शारीरिक रूप से 2 बच्चों को जन्म दिया है, लेकिन मेरे बच्चों की संख्या 8 है। और यदि रणजीत और निरीक्षणा को भी जोड़ दिया जाए तो 10 हैं। इनमें से किसी से पूछ कर देखिए कि उनमें, उनके लिए समय की कमी है क्या। एक और बेटा भी है यहाँ, शिविर, जो पहले तो उड़ाऊ पुत्र था, लेकिन बाद में वो पिता के पास वापस आ गया है। तो इस तरह मेरे कई बच्चे, उनमें से किसी से पूछ कर देखिए कि मेरे पास उनके लिए समय की कमी है क्या। न केवल उनको जिनको मैंने शारीरिक रूप से जन्म दिया है, बल्कि उनको, उन बच्चों से पूछ कर देखिए जिनको मैंने आत्मिक जन्म दिया है। कभी भी मैंने उनसे ये नहीं कहा कि आज मैं व्यस्त हूं।
सिर्फ रणजीत है जिनसे कभी-कभी मैं बोलता हूं कि मैं व्यस्त हूं, क्योंकि रणजीत को चौबीसों घंटे मुझे फोन करने का फ्रीडम है। तो कई बार रणजीत जब फोन करता है तो उस समय हो सकता है मैं किसी और से बात कर रहा हूं या ड्राइव कर रहा हूं, तब तो मैं मना कर देता हूं, लेकिन उसके अलावा पूछ के देखिए मैंने कभी मना किया है क्या। तो यदि आप ये बहाना बनाते हैं कि जॉनसन ब्रदर मैं बहुत व्यस्त हूं, शास्त्री अंकल मैं बहुत व्यस्त हूं, मैं अपने बच्चे को शिक्षा देने के लिए समय नहीं दे पाता, तो मैं पूरे धैर्य के साथ, पूरे हिम्मत के साथ आपको बता सकता हूं, आपके पास समय इसलिए नहीं है कि आप लापरवाह हैं। मुझ जैसा व्यक्ति जो एक दिन में आज भी इस उम्र में भी चौदह से पंद्रह घंटे काम करता है, मेरे किसी भी बच्चे से पूछ लीजिए कि उनको समय देने में मैंने कभी कोई कमी या लापरवाही की है क्या। रणजीत कई बार मुझे बुलाते हैं, उनसे पूछ लीजिए, हम लोग घंटे घंटे दो घंटे बात करते हैं। मेरे पास मेरे बच्चों के लिए समय है। मुझ जैसा जो व्यक्ति चौदह से पंद्रह घंटे प्रतिदिन काम करता है, यदि मेरे पास मेरे बच्चे के लिए, बच्चों के लिए समय है, तो यदि आप मुझसे कहते हैं कि आप नहीं जानते कि व्यस्त जीवन क्या होता है, तो मेरा जवाब यह, सच कह रहे हो, बिल्कुल सच कह रहे हो, मुझे नहीं मालूम कि व्यस्त जीवन क्या है, लेकिन याद रखना कल जब तुम्हारा बच्चा बर्बाद हो जाएगा तब तुम दौड़ के मेरे पास आओगे और तब तुम मुझसे कहोगे कि शास्त्री अंकल मुझे थोड़ा सा और समय अपने बच्चे को दे देना चाहिए था। तब मालूम है मेरा जवाब क्या होगा? दे देना चाहिए था, लेकिन भूतकाल को अब हम बदल नहीं सकते हैं। वो हिंदी में जो कहावत है, अब पछताए तो होत क्या जब चिड़िया चुग गई खेत, चिड़िया के सारे बीज चुन गए, अब पछताओ तो कुछ नहीं होगा, उसके पहले उसको डरा के दूर रखना चाहिए था। आज मैं क्लोजिंग में जितने पिता लोग संदेश सुन रहे हैं उनको मैं एक वार्निंग, एक चेतावनी देना चाहता हूं। यदि आपके पुत्र या पुत्री को सही तालीम देने के लिए आपके पास समय नहीं है, तो कल जब चिड़िया खेत चुग लेगी, कल जब आपका बच्चा, आपकी बच्ची पूरी तरह से आपके हाथ से निकल जाएगी, तब आप हाथ मलते रह जाएंगे, कुछ नहीं किया जा सकेगा। आप संपुष्ट पारिवारिक, पारिवारिक जीवन चाहते हैं क्या? संपुष्ट पारिवारिक जीवन चाहते हैं क्या? हेल्दी पारिवारिक जीवन चाहते हैं क्या? संतुष्ट पारिवारिक जीवन चाहते हैं क्या? खुश पारिवारिक जीवन चाहते हैं क्या? तैयारी आज अभी आरंभ कर दें। इन बातों को समझने के लिए प्रभु आप में से हर व्यक्ति की मदद करें।
Thank you so much sir for the wonderful message. आप सभी लोगों को मैं और एक बार प्रभु यीशु मसीह के नाम से धन्यवाद देना चाहता हूँ। आप सभी लोग ध्यानपूर्वक सुना। संतुष्टि व संतुष्ट फैमिली लाइफ और सक्सेसफुल क्रिश्चियन मैरिज लाइफ के बारे में इन दिनों हम लोग पढ़ रहे थे, सीख रहे थे। और किसी भी भाई बहन को अगर वीडियो का आवश्यकता है तो हम लोग ऑलरेडी शेयर कर दिया है। यूट्यूब का जो लाइव जो चल रहा था उसमें भी हम लोग शेयर किया है। प्लीज वो यूट्यूब का कनेक्शन मतलब जो लिंक आप लोग जरूर भेज दीजिएगा ताकि ज्यादा से ज्यादा विश्वासी भाई बहन लोग उसके द्वारा फायदामंद हो और प्रभु का नाम का महिमा करे। और एक बार सभी भाई बहन जुड़े हुए सभी भाई बहन को मैं धन्यवाद देना चाहता हूँ और जॉनसन सर को धन्यवाद देना चाहता हूँ, क्योंकि परिवार एक मूल स्तंभ है, खंबा है। परिवार का दृढ़ है, बच्चे दृढ़ होंगे, सभी लोग दृढ़ होंगे। एक हेल्दी परिवार अगर ठीक है, हमारा हेल्दी चर्च होगा, समाज होगा। अगर परिवार अगर बिखर जाएगा, चर्च भी, हमारा जीवन भी, हमारा परिवार का बा-, बाल बच्चे भी, सभी लोग इधर उधर हो जाएँगे। प्यारो भाई और बहनों, परमेश्वर का दिया हुआ परिवार को हम लोग बहुत गंभीरता से लें और उसको आ, ये प्रभु का ओर से बोलते हुए सम्मान करें। सार बोल रहे थे कि जो बच्चे लोगों का बारे में इन दिनों में बहुत सारे बच्चे लोग बिगड़े हुए हैं, भटके हुए हैं। ये कोई आ, नई बात नहीं है, पर भी ये नई बात इसलिए हम बता रहे हैं, ये हम लोगों के लिए सावधानी के करने के लिए बात है। अभी आखिरी में साहब ने एक आ, बातों बातों में एक, आ, एक चिड़िया आई खेतों में और सब कुछ लेके लूट के चली गई। उससे पहले ही हम लोग क्यों ना वो चिड़िया को भगाए। यही होता है, बच्चे जब बाप का ऊपर हाथ उठाते हैं आ, और बाप का ऊपर बात को, को आ, सुनना नहीं चाहते हैं। आ, आप लोग बहुत कम लोग को देखे होंगे, हम लोग क्योंकि सेवक लोग हैं, सर आ, एक काउंसलर, प्रोफेशनल काउंसलर, उनके पास हजारों लोग आते हैं। मैं जानता हूँ क्योंकि सर के साथ करीब करीब मेरा अभी सत्ताईस, अट्ठाईस, उनतीस साल हो गया। सो मैं सर को करीब से देखा हूँ आ, कि आ, कितना सारे लोग आते हैं। सो प्यारो भाई और बहनों, हमारा बच्चों को ध्यान दे, क्योंकि परमेश्वर दिया हुआ परिवार है, वो परिवार को हम ध्यान दे करके आगे बढ़े। प्रभु आप सभी को आशीष करे। आइए हम लोग प्रार्थना करेंगे।